असलाम लेकूम, I'm Mehreen, I'm a consultant, nutritionist, इस वक्त मैं अली मेटिकल सेंटर इसलामबाद में अपनी प्रैक्टिस कर रही हूँ, morning time mix में सुबो 9 से 2 बज़े तक, Monday to Saturday, इसके लावा पिछले 10 साल से online के जो patients हैं और जो clients हैं, जो नहीं आ सकते और अपनी जो बिमारी से related कोई बात नहीं क्लीनिक में कर सकते, वो online भी consultation मुझसे ले रही हैं और अलहम्दुरिला अपने बहुत अच्छे से problems को sort out कर रहे हैं। जो हमारी घिजा और जो हमारी घिजायत होती हैं, वो ही हम बनते हैं। हमारे body cells कुछ अरसे के बार तूटना शुरू हो जाते हैं और degenerate होके नए body cells बन जाते हैं और ये वहीं से बनते हैं कहां से हमारी खुराक से। जितना अच्छा हम खुराक का इस्तिमाल करेंगे, जितनी natural diet हम लेंगे, इतनी ही natural और original हमारी personality और हमारी body होगी। और जितना जादा हम processed food और जितने toxins लेंगे, इतनी ही जादा हमारी body processed चीज़ों से यानि artificial food से खराब हो सकती है। Importance of nutrition यहीं से साबित होती है कि चाहे किसी भी किसम की आप किसी बिमारी में हैं या पर normal day-to-day जो आपकी intake है चाहे वो बच्चे हों या बुजर्ग हजरात हों या पिर किसी भी age में आपकी proper nutrition, एक balanced nutrition और एक healthy nutrition बहुत जाद important है ताके आप एक healthy और एक natural और एक अच्छी जिन जाद है एक ही किसम की खुराक हर तरहां के मरीज और हर तरहां की age group के बंदेगी नहीं हो सकती मुखतलिफ बैमारियों में मुखतलिफ किसम की diseases के साथ में हमें खुराक को balance करना होता है यह काम एक अच्छी dietitian या एक माहरी घजायात ही आपको बता सकती है कि एक शुगर के मरीज को किस तरह की खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए और उन चीजों को बेहतर तोर पे इस्तेमाल करके बहुत सारी चीजों से और बहुत सारी चीजों से और बहुत सारी चीजों से अपना मुख मोड़ लेते हैं और उससे होता क्या है बजाए फाइदे के हमें नुक्सान ह होता चला जाता है तो nutrition हर age group के हिसाब से चाहे वो मर्द है औरत है बच्चा है बुजर्ग है और किस किसम की उसको बिमारी है उस हिसाब से nutrition different होती है और इस चीज़ का तयायन करना और अंदाजा करना बहुत जादा जरूरी है कि right nutrition in right amount at right time किस तरीके से इस्तिमाल की जानी चाहिए बहुत ही ज्यादा common problem और बहुत ज्यादा common question जो dietitians से पूछती है especially females होती है वो होता है weight loss का के doctor साब हमने हर किसम की चीज़ की है हर काम किया है लेकि हमारा वजन कम नहीं होता देखें वजन खटाना एक तरहां से आसान भी है और एक तरहां से बह जासे होता है उनके उसी dietitian pattern को ठीक करके और lifestyle को improve करके वजन कम किया जा सकता है अरसा 10 साल से मैं इस तरहां के मरीज़ देख रही हूं खास तरफे खवातीन को देख रही हूं जिनके यही मसाइल है या उनको PCOS का problem है या पर diabetes के साथ में या फिर उनके बहुत सारे ऐसे stress factors ह या बहुत सारे ऐसे अलाके हैं जहां पर आप walker exercise नहीं कर सकते या आपको parts या फिर वो जिम की सहुलियात मयसर नहीं है और बहुत सारे लोग afford नहीं कर सकते उनकी help कर रही हूं ताके वो अपने मौजूदा resources में रहते हुए अपने वजन को घटा सके और जाहिर सी बात है कि वजन को कम करने से और घटाने से बहुत जादा बिमारियों का इलाज हो जाता है कस्टमाइज डाइट प्लान क्या होता है देखें दो तरहां के प्लान होते हैं आपको गूगल पे इंटरनेट पे बहुत सारे ऐसे डाइट प्लान्स मिल जाएंगे जो के आपके sample आपका वजन भी ज्यादा है आपका यूरिक एसिड भी ज्यादा है और इसके लावा आपका हाई कोलिस्ट्रोल भी है अब आप ऐसा plan फॉलो कर रहे हैं जो इन तमाम चीज़ों को मदे नजर रखकर नहीं बनाया गया तो वो चीज़ आपका customized plan नहीं होगा customized plan एक tailored diet plan होता है जिस तरह से आप अपने tailor के पास जाते हैं अपने body inches कराते हैं और उससाब से आपका proper dress तयार हो जाता है और वो आप पर अच्छे से fit आ जाता है tailored diet plan या customized diet plan आपके lifestyle, आपकी routine, आपके age group और आपकी पसंद नापसंद को देखते हुए बनाया जाता है और चुनके ये आपके मताबक होता है इसलिए आपका follow करना आसान हो जाता है और जब आप follow करते हैं तो फिर आपको result भी 100% मिलते हैं बहुत सारे लोग हमसे ये question करते हैं कि मुक्तलिफ बिमारियों में किस तरह की diet होनी चाहिए और इसके लावा जो different किसम के operations होते हैं जो surgery's होती है जैसे के liposuction हो गया, biriatric surgery हो गई या पर different किसम की चोटी बड़ी जितनी भी surgery's होती है उसकी diet कैसी होनी चाहिए ये बहुत valid question है, आपकी diet and nutrition आपकी बिमारी में मुख्तलिफ होती हैं और इसके लावा आपके किस नौयत का operation है चाहे वो कोई general surgery है या पर कोई orthopedic surgery है या पर कोई neurosurgery है उस हिसाब से आपकी diet बहुत different होती है क्योंकि हर surgery में आपकी जो intake है चाहे वो regular diet है या liquid या soft diet वो बहुत different होती है after surgery आपको बहुत जादा अच्छी calories और बहुत अच्छी nutrition की जरूरत होती है ऐसे मौके पे बहुत बहुत बेहतरीन जो आपकी खुराक होगी यकीनन उसके results भी बहुत अच्छे होंगे और आपकी recovery में बहुत जादा उससे help हो जाएगी natural food और process food में बहुत फर्क है natural food वो है जैसे के हम fruits, vegetables या वो तमाम organic चीजें जो हम daily routine पे खालिस तोर पर इस्तिमाल करते हैं बदिस्वत उसके जो process food है जिसमें तमाम expiry dates आ जाती है या डबे में बन, packaging में बन, जितनी भी चीजें है या पिर हमारा most नी जो junk food है, fast food है, ये वो तमाम चीजें process होके जो हमारे पास आती है, वो process food है कोशिश करनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा organic और natural चीजों का इस्तिमाल करें ताके आप बहुत सारे harmful agents और बहुत सारे color agents से अपने आपको बचा सके अगर आप मेरे appointment करवाना चाहते हैं, तो आप मरहम की app पे या मरहम की website पे जाके appointment book करवा सकते हैं Thank you so much